सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट विविल डिसकस चैप्टर नंबर वन साइन्स केमिकल रियक्शन और एक्वेशन आज हम इस वीडियो में जो साइन्स का चैप्टर नंबर वन है वन साइन्स केमिकल रियक्शन और इक्वेशन उसको डिसकस्क करने वाले हैं वाले सबसे पहले माइंड में यह वैस्या आता है ओट एजक्वेशन यानि क्या है हमारी रूडीन लाइफ में कई सारी ऐसी जो घटनाएं होती है जो कैमिकल रियक्शन को represent करती है जैसे कि हमारा जो खाना है जो हम खाना खाते है उसका पचना यानि digestion of food is an example of chemical reaction उसी तरह अगर हम दूसरे एक घटना के बारे में सोचे तो respiration respiration is also example of chemical reaction जिसके अंदर हम oxygen को inhale करते है और carbon dioxide को exhale करते है उसी तरह rusting of iron यानि लोहा जो होता है उसे जंग लग जाती है ये भी एक तरह का chemical reaction है friends और formation of curd यानि की दही का बनना ये भी एक तरह का chemical reaction है ऐसे कई सारी जो घटनाए होती है जिसमें chemical reactions involved है तो friends सबसे पहले माइंड में ये question आता है what is chemical reaction हम ऐसा कह सकते है chemical reaction is a process in which one or more substances form new substances यानि chemical reaction जो है वो एक तरह का ऐसा process है जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा substance मिलके नए substances बनाते हैं लेकिन friends यह याद रखेगा chemical reaction के बाद जो new substance होते है it can't be reverse by physical method यानि हम physical method के तुरू उसे reverse नहीं कर सकते है friends standard 9 के अंदर science में आपने इसी physical method के बारे में study कर चुके है कुछ physical method आप जानते हो मैं सिर्फ आपको यहाँ पर उसके नाम लेकर याद करवाना चाहूंगा जैसे की centrifugulation, evaporation, distillation, magnetism ऐसी कई सारी physical method के बारे में आप 9 standard में पढ़ चुके हो तो friends सबसे पहले mind में यह question आता है कि हमें कैसे पता चले कि यह chemical reaction है, what we need यानि हम ऐसा बता सकते है कि chemical reaction होगा तो उसके कुछ changes होगे जिससे हमें पता चलेगा कि यह chemical reactions हुए है, जैसे कि chemical reaction involves change in state यानि ऐसा हम कह सकते है कि जब भी chemical reactions होते है तब substance की जो state है वो change होती है friends आपको substance की जो state है उसके बारे में पता होगा, पता है ना तीन state होती है liquid, solid और gas, तो friends chemical reaction में क्या होता है, substances जो होते है वो solid से liquid में या तो liquid से gas में, gas से liquid में ऐसा उनका transformation होता रहता है और उस हिसाब से हम कह सकेंगे कि वहाँ पे अगर state change हो रही है तो chemical reactions हो रहे है chemical reaction involves change in color यानि अगर substances के जो color है वो change होने लगेंगे तो हम वहाँ पे बता सकते है कि वहाँ पे chemical reactions हो रहे है जैसे friends हमारी यहाँ पे activity 1.2 है उसमें जो example दिया गया है वो में यहाँ पे लेना चाहूंगा जिसके अंदर जो lead nitrate है उसकी process होती है potassium iodide से friends potassium iodide जो होता है वो colorless होता है लेकिन जब वो process करता है lead nitrate से तब वहाँ पे जो lead iodide बनता है वो yellow color का होता है यानि colorless से yellow जो है वो form हो गया तो यहाँ पे change in color वो भी chemical reactions जो है वो involved होता है तो friends अगर हम third जो property है उसके बारे में देखे तो chemical reaction involves change in temperature यानि उसका जो temperature होता है substances का वो change होने लगता है उसका example अगर मैं यहाँ पे देना चाहूं तो जो quick lime है उसकी पानी के साथ process होगी तो slam like मिलेगी और वो जो slam like है उसके साथ-साथ जो heat produce होती है जो हमारे flask और जो test tube होती है उसको गर्म कर देती है यानि change in temperature involves in chemical reactions and the last effect of chemical reaction is evolution of gas यानि friends हमें यहाँ पे book में activity दी गई है 1.3 जिसके अंदर जो zinc manuals है उसकी process होती है hydrochloric acid या तो sulfuric acid के साथ तो result के तौर पर हमें वहाँ hydrogen gas जो है वो evalute होता हुआ दिखाई दे रहा है तो इस तरह से friends अगर हमें इस चार में से कोई भी घटना देखने को मिल जाए तो हम बता सकते है कि वो chemical reactions है कौन-कौन से मैं यहाँ पर फिल से वो repeat करना चाहूंगा chemical reaction involves change in state, chemical reaction involves change in color, chemical reaction involves change in temperature and the last one chemical reaction involves evolution of gases तो friends chemical reactions क्या है और हम उसे कैसे समझ सकते है वो हमने यहाँ पर इस वीडियो में देखा नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे chemical equations को तो friends ऐसे कई सारे वीडियो देखिए हमारी YouTube चैनल को और like कीजिए